तूफानों से मत डरो अभी समंदर बाकी है, तूफानों से मत डरो अभी समंदर बाकी है, खूब मेहनत करो बच्चों, अभी एग्जाम में मात्र 60 दिन बाकी है। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के डिमांड को देखते हुए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लास ट्वेल्थ के English Core के फ्लैमिंगो बुक से चैप्टर थ्री यानी डीप वाटर के top twenty important MCQ type questions करवाने वाला हूं, जिसमें प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी शामिल है और आपके एग्जाम में एकदम छपने लायक क्वेश्चन शामिल है। इससे पहले के वीडियोस में मैंने चैप्टर वन यानी the last lesson और चैप्टर टू लॉस्ट स्प्रिंग के top twenty twenty important MCQ type questions करवा दिया है। जिन बच्चों ने वो वीडियोस नहीं देखा है जाकर देख लीजिएगा, और जो बच्चे अभी इस चैनल पर पहली बार आए हैं वह जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, और जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों बिना देर वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग लेसन थ्री यानी डीप वाटर के टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस को देखने वाले हैं एक एक करके। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों मैंने बताया था कि कोई भी लेसन को करके जाइएगा तो उनके ऑथर का नाम जरूर याद करके जाइएगा, कोई भी पोएम को देखिएगा तो उसके पोएट का नाम याद करके जाइएगा, ठीक है। तो पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग इस लेसन का देख सकते हैं, क्या पूछा गया है कि who is the author of deep water, यानी डीप वाटर के लेखक कौन है। तो इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, विलियम ओ डगलस। याद रखिएगा ये जो डीप वाटर स्टोरी है इसके लेखक का नाम है विलियम ओ डगलस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू आप लोग देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है कि what is the story deep water speaking about, ठीक है। ये जो डीप वाटर स्टोरी है ये किस बारे में बात करती है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये किस बारे में बात करती है दोस्तों, ये फियर ऑफ वाटर के बारे में बात करती है, ठीक है। याद रखिएगा ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है, फियर ऑफ वाटर, ठीक है, and the way to overcome it, यानी पानी के प्रति डर और इसे दूर करने का तरीका को यहां पर बताया गया है, ठीक है। ये जो डीप वाटर है दोस्तों ये विलियम ओ डगलस का, याद रखिएगा, अपने ही आत्मकथा यानी ऑटोबायोग्राफी से लिया गया एक छोटा मोटा अंश है जिसमें पानी के प्रति डर को दिखाया गया है कि लेखक पानी से कैसे डरा और उसमें जीत कैसे हासिल किया, यानी पानी के प्रति जो डर रहा था वो डर कैसे खत्म किया गया, इस स्टोरी में आपको देखने को जरूर मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोग देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है कि which fear of his life does Douglas talk about in the essay, ठीक है। इस एसे में डगलस अपने जीवन के किस डर के बारे में बात करता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो मैंने बताया दोस्तों ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। पानी के प्रति, याद रखिएगा, पानी के प्रति जो डर था उसको इस स्टोरी में बताया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा, फियर ऑफ वाटर, यानी पानी के प्रति डर को दिखाया गया। आप लोग इसको ऐसे भी टिक कर सकते हैं क्योंकि लेसन का नाम क्या है दोस्तों, इस स्टोरी का नाम है डीप वाटर, तो वाटर के प्रति होगा ना, तो याद रखिएगा फियर ऑफ वाटर यानी पानी के प्रति डर को दिखाया गया इस स्टोरी के माध्यम से। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर।
देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर में क्या लिखा गया है कि deep water is an excerpt taken from dash, ठीक है, यानी डीप वाटर एक एग्जेप्ट है, यानी अंश है जो लिया गया है किससे। तो मैंने बताया था दोस्तों ये जो डीप वाटर जो स्टोरी है ये विलियम ओ डगलस की अपनी ही आत्मकथा यानी अपने ही ऑटोबायोग्राफी, जिसका नाम क्या है दोस्तों, ऑफ मैन एंड माउंटेन से लिया गया है। याद रखिएगा डीप वाटर किससे लिया गया दोस्तों, विलियम ओ डगलस की अपने ही ऑटोबायोग्राफी, अपने ही आत्मकथा से लिया गया है, जिस आत्मकथा का नाम है दोस्तों ऑफ मैन एंड माउंटेन्स। याद रखिए दोस्तों ऑफ मैन एंड माउंटेन्स क्या है, विलियम ओ डगलस की अपनी आत्मकथा, ठीक है, यानी ऑटोबायोग्राफी, जिससे ये डीप वाटर लिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन फाइव आप लोग देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है, हाउ ओल्ड वाज डगलस, क्या पूछा गया है, how old was Douglas when his father took him to the beach in California. याद रखिएगा डगलस कितने साल का था जब उसके पिता उसे कैलिफोर्निया बीच लेकर गए थे, यानी कैलिफोर्निया के समुद्र तट पर लेकर गए थे, तब इनका उम्र कितना था, किनका, विलियम ओ डगलस का कितना उम्र हो रहा था उस टाइम जब उनके पापा उन्हें कैलिफोर्निया के बीच लेकर गए थे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैक का फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। तो याद रखिए दोस्तों at the age of three और फोर, क्या हो जाएगा इसका correct answer, option B, at the age of three और फोर। जब वो तीन और चार साल के थे तब उनके पापा उनके पापा उन्हें कहां लेकर गए थे, कैलिफोर्निया के बीच में, यानी समुद्र के तट पर लेकर गए थे, ठीक है, जहां एक इंसिडेंट हो जाता है दोस्तों, उस तट पर क्या होता है, बाप बेटा दोनों खड़े थे, ठीक है, तो एक वेव आता है दोनों को डुबा देता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है कि how old was Douglas when he decided to learn to swim, ठीक है, डगलस ने कितने साल की उम्र में तैरना सीखने का फैसला किया था, ठीक है, याद रखिएगा उनका एज कितना हो रहा था जब वो डिसाइड किया कि मुझे स्विमिंग सीखना है, स्विमिंग लर्न करना है, यानी स्विमिंग सीखना है, तब उनका एज कितना था दोस्तों, तो याद रखिएगा at the age of ten और इलेवन ईयर्स। याद रखिएगा उनका मात्र दस या ग्यारह साल हो रहा था तब वो डिसाइड किया था कि मुझे स्विमिंग सीखना है। क्या सीखना है, स्विमिंग सीखना है। तब उनकी उम्र कितनी हो रही थी, दस और ग्यारह। और मैंने बताया दोस्तों जब उनकी उम्र कितनी थी, तीन और चार साल, तब उनके पापा उन्हें कैलिफोर्निया बीच लेकर गए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोग देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है, व्हाट इज याकिमा, ठीक है, याद रखिएगा व्हाट इज याकिमा. तो याद रखिएगा दोस्तों याकिमा जो है एक रिवर का नाम है, एक नदी का नाम है। ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर। याद रखिएगा जब डगलस डिसाइड किया ना दस ग्यारह साल में कि मुझे स्विमिंग सीखना है, तब वो डिसाइड नहीं कर पा रहा था कहां सीखेगा, ठीक है। तब उनके जो मम्मी है उन्हें सजेस्ट किया कि देखो याकिमा रिवर मत जाओ, कहां मत जाओ, याकिमा रिवर मत जाओ, क्योंकि ये बहुत डेंजरस है, ठीक है, ये एक रिवर है, यहां पर अगर तुम जाकर तैरना सीखोगे तो डूब भी सकते हो, इसलिए यहां मत जाओ, कोई छोटा मोटा स्विमिंग पूल में जाकर स्विमिंग सीखो, ठीक है। तो याद रखिएगा याकिमा क्या है, ये एक रिवर का, एक नदी का नाम है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। क्वेश्चन नंबर 8 आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि who tossed Douglas into the deep end of the pool. याद रखिएगा कि पूल के डीप एंड यानी गहरे छोर पर डगलस को किसने फेंका, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए याकिमा रिवर तो वो नहीं गया, वो एक स्विमिंग पूल गया था, ठीक है। याद रखिएगा स्विमिंग पूल का नाम था YMCA swimming pool. क्या था दोस्तों? YMCA swimming pool. उस पूल के ऊपर वो चढ़कर क्या करता, कूदने वाला था, ठीक है, लेकिन वो डर से नहीं कूद पा रहा था। तो पीछे से एक लड़का आता है, हट्टा कट्टा बिग बली of a boy probably 18 years old, यानी 18 साल का लगभग एक हट्टा कट्टा मोटा सा लड़का आता है और उसे उठा के पूल में फेंक देता है और वो पानी से और डरने स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो याद रखिएगा उसे पानी पर यानी उसे स्विमिंग पूल के डीप एंड पर कौन फेंका, तो याद रखिएगा एक हट्टा कट्टा सा लड़का जिनका उम्र कितना था दोस्तों, 18 साल का एक दबंग लड़का, याद रखिएगा प्रोबेबली 18 इयर्स ओल्ड, ठीक है, यानी ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 की ओर। क्वेश्चन नंबर 9 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। Those 9 feet for Douglas were more like dash, ठीक है। ये जो बात करते हैं swimming pool, YMCA swimming pool, उसका जो गहराई था दोस्तों याद रखिएगा 9 फीट का था। कितना फीट का था ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि YMCA swimming pool का गहराई जो है वो कितना था, टोटल उसकी गहराई थी दोस्तों याद रखिएगा 9 फीट। कितना? 9 फीट, ठीक है। तो एक आदमी कितना हाइट होता है, 5 से 6 फीट के बीच में होता है, तो 9 फीट अगर यहां पर जाएगा ना बीचों बीच तो वहां पर वो 9 फीट का होता है। यहां से मतलब समझ लीजिए 2 फीट, 3 फीट, 4 फीट, 5 फीट अंदर अंदर गहराई में जाएगा तो वो 9 फीट का होगा, ठीक है। लेकिन जब डूब रहा था डगलस तो वो 9 फीट डगलस को कितना फीट के बराबर लग रहा था, ये क्वेश्चन में पूछा गया। इस क्वेश्चन को पहले समझिए। ये जो स्विमिंग पूल है इसका जो एकदम डीप एंड है वो 9 फीट का, वहां पर कोई भी डूब सकता है, ठीक है। लेकिन वो डूबते डूबते वो 9 फीट उसको डगलस को कितना फीट के बराबर लग रहा था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। तो इसका करेक्ट आंसर ये दोस्तों 9 फीट। याद रखिए दोस्तों 90 फीट, कितना? 9 से बन गया 90, याद रखिएगा 9 से बन गया 90 फीट, यानी एक्चुअली में तो वो 9 फीट का था, लेकिन डूबते डूबते उसे कितना लग रहा है दोस्तों, 90 फीट के बराबर लग रहा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। क्वेश्चन नंबर 10 आप लोग देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है। क्वेश्चन 10 में पूछा गया है when Douglas regained consciousness he dash, यानी जब डगलस को होश आया तो वो क्या हुआ, ठीक है। देखिए डीप एंड में जो है पूल में वो तो डूब गया और डूबने के बाद वो बेहोश हो गया, और जब होश आया, जब उसका कॉन्शियसनेस आया यानी वो होश में आया, तब वो क्या किया। तो जब कोई इतना बड़ा आतंकित से अगर वो फेस करके वो उभरेगा, जब उसको होश आएगा तो वो क्या करेगा दोस्तों, उठकर ही वो शॉक हो जाएगा, यानी क्या उसको झटका लगेगा, ठीक है। याद रखिएगा 11000 वोल्ट का झटका लगेगा और वो चिल्लाने लगेगा, रोएगा, ठीक है, कुछ खाएगा भी नहीं। जस्ट इसके साथ यही हुआ, याद रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा, option number C is the correct answer. Shock, shock में दोस्तों झटका लगा, एंड क्राइड, बेचारा चिल्लाया रोया, and he didn't eat anything, और कुछ भी नहीं खाया। याद रखिएगा ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है।
क्या? सुक यानी चिल्लाया, ठीक है, ये पूरा कांप उठा, सुक मतलब हिल गया अंदर से, ठीक है, एंड क्राइड बहुत रोया चिल्लाया और कुछ भी नहीं खाया। Shook and cried and didn't eat anything is the correct answer, option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। क्वेश्चन नंबर 11 देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है, why did Douglas hire instructor, ठीक है। चलिए हम लोग इंस्ट्रक्टर का मतलब समझते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्टर मतलब जो इंस्ट्रक्ट करेगा यानी ट्रेन करेगा, तो इसको इंस्ट्रक्टर को हम लोग ट्रेनर के नाम से भी जान सकते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन आ जाए ट्रेनर तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, जो इंस्ट्रक्ट करता है, जो ट्रेन करता है उसको हम लोग ट्रेनर भी बोलते हैं, उसको हम इंस्ट्रक्टर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो देखिए मतलब आप लोग का, आप लोग एग्जाम देने वाले, ठीक है, आप लोग स्टडी कर रहे हैं, आप लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है, किताब से भी आपको समझ में नहीं आ रहा, तब आप क्या कीजिएगा, इंग्लिश में अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो अनिमेश सर से पूछिएगा, ठीक है, मैं तो हेल्प करूंगा ना, तो आप लोगों को गाइड करने के लिए मैं हूं। उसी तरह विलियम ओ डगलस जब, जब गया अकेले स्विमिंग सीखने तो वो बेचारा डूब गया, ठीक है, तो वो भी चाहता कि किसी से सीख ले, प्रॉपर तरीके से सीख ले तो मुझे आसानी होगी, तो इसीलिए उसको इंस्ट्रक्टर भी चाहिए ना, तो वो इंस्ट्रक्टर से सीखेगा। यानी वो इंस्ट्रक्टर को हायर क्यों किया दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, to overcome his fear of water and to learn swimming. याद रखिएगा ये जो पानी के डर को दूर करने के लिए और तैरना सीखने के लिए वो एक इंस्ट्रक्टर, एक ट्रेनर को अपॉइंट किया यानी नियुक्त किया, ठीक है, हायर किया, याद रखिएगा, ठीक है। जैसे आप लोगों को कोई भी समस्या हो रही है, इंग्लिश में प्रॉब्लम हो रही है, जो चैप्टर्स में प्रॉब्लम हो रही है, आपको जिस भी चीज में प्रॉब्लम हो रही है हमसे शेयर कीजिए, आपके हेल्प के लिए मैं हमेशा तैयार हूं, ठीक है। तो अगर आप लोग इंस्टाग्राम आईडी में मेरे साथ नहीं जुड़े हैं तो अनिमेश सर सर्च कीजिएगा, वहां जाकर फॉलो कर लीजिएगा, वहां जाकर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं रिप्लाई देता हूं, ठीक है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 की ओर देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन कि how did the instructor make Douglas a good swimmer. ये जो डगलस जो है उसको एक अच्छा स्विमर कैसे बनाता है, ये जो इंस्ट्रक्टर है ये कैसे इसको अच्छा स्विमर बनाता है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों with the help of ropes and belts. याद रखिएगा रस्सी की मदद से और बेल्ट की मदद से डगलस को एक अच्छा स्विमर बनाते हैं ये इंस्ट्रक्टर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 13 की ओर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि how did the author's fear vanish, ठीक है। ऑथर्स फियर मतलब विलियम ओ डगलस का जो फियर था, जो डर था, वो वैनिश कैसे हो गया, वो भय दूर कैसे हो गया, ये क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। जैसे आप लोगों को एग्जाम में अभी डर है तो आपका एग्जाम में डर कैसे खत्म होगा, अच्छे से स्टडी कीजिएगा, आप लोगों को मैं अच्छे से स्टडी करवाऊंगा, ठीक है। आप लोगों का साहस दिखाना होगा, याद रखिएगा, अगर साहस दिखाइएगा आप लोग को मार्गदर्शन यानी अच्छा गाइडेंस हमसे मिल जाएगा, और आप लोग दृढ़ संकल्प होकर प्रतिज्ञा कर कर अच्छे से स्टडी कीजिएगा तो आप लोग का भी एग्जाम का डर खत्म हो जाएगा, जड़ से खत्म हो जाएगा, और आप लोग एकदम तबाही मचा कर आइएगा, एकदम एग्जाम में फोड़ कर आइएगा, ठीक है। तो ऑथर्स का भी जो फियर है वो वैनिश कैसे होता है, वो खत्म कैसे होता है, तो याद रखिए दोस्तों विथ करेज यानी साहस दिखाया, विथ गाइडेंस यानी इंस्ट्रक्टर से उनको गाइडेंस भी मिल गया यानी मार्गदर्शन मिल गया, और विथ डिटर्मिनेशन यानी सीखने की इच्छा थी, दृढ़ संकल्प थी कि मैं कर पाऊंगा कर पाऊंगा, लास्ट में कर पाता है, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, इनमें से सभी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। क्वेश्चन नंबर 14 आप लोग देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है, Douglas practised in the pool. ठीक है, ये डगलस है वो पूल में यानी स्विमिंग पूल में कितना टाइम प्रैक्टिस करता था। ठीक है, तो आप लोग सभी पता है प्रैक्टिस करने से ही आदमी परफेक्ट होता है। ठीक है, आप लोग जितना ज्यादा क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कीजिएगा आपका रिजल्ट उतना बेटर होगा। ठीक है, तो डगलस कितना जो आवर है वो पूल में प्रैक्टिस करता था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। तो याद रखिए दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा दोस्तों? Option number B is the correct answer. Five days a week an hour each day, यानी सप्ताह में कितने दिन? सप्ताह में सात दिन होते हैं, लेकिन सप्ताह में पांच दिन सीखता था और प्रत्येक दिन वो एक एक घंटा करके स्विमिंग उनको सिखाने वो इंस्ट्रक्टर आता था। ठीक है, याद रखिएगा सप्ताह में पांच दिन और प्रतिदिन एक एक घंटा। ठीक है, याद रखिएगा सप्ताह में कितना दिन दोस्तों? पांच दिन और एक एक घंटा करके सीखता था, यानी ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। याद रखिएगा क्या हो जाएगा? Five days a week an hour each day, पांच दिन सप्ताह में और एक एक घंटा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या पूछा गया है कि how did Douglas make sure that he had conquered the old terror. ठीक है, याद रखिएगा डगलस ने कैसे सुनिश्चित किया कि उसका जो पुराना आतंक है, जो डर है, उस पर वो विजय प्राप्त कर लेता है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, कैसे वो श्योर होता है कि मैंने जो है वो जो डर है वो खत्म हो गया अंदर से और मैंने विजय प्राप्त कर ली, ये श्योर कैसे होता है डगलस, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? Option number B is the correct answer, swimming two miles in the Lake Wentworth. ठीक है, याद रखिएगा वो कैसे दोस्तों उनको तो तीन महीना के अंदर में जो इंस्ट्रक्टर है अच्छे से अच्छे से ट्रेनिंग देकर एक परफेक्ट स्विमर बना देता है, लेकिन जब वो अकेला रहता है तो उसे वो डर जो है वो पुराना डर उसे घेर लेता है, वो डर से वो बाहर नहीं निकल पाता है। लास्ट में वो श्योर कैसे हुआ कि ये डर पर विजय प्राप्त कर लिया, तो वो एक ट्रिक्स आइलैंड पे गया। कहां गया दोस्तों? एक ट्रिक्स आइलैंड पे गया और माउंटेन ड्यू पी लिया। क्या पी लिया? माउंटेन ड्यू पी लिया और बोला कि डर के आगे जीत है। वो ट्रिक्स आइलैंड से छलांग मारा, कहां पे? स्विमिंग पूल में नहीं, कहां दोस्तों? लेक वेंटवर्थ पे वो छलांग मारता है और दो माइल तक वो तैरता है। याद रखिए दोस्तों दो माइल तक तैरता है और उससे वो श्योर हो जाता है कि ये जो डर है वो खत्म हो गया। याद रखिएगा दोस्तों ट्रिक्स आइलैंड पे चढ़ के एक लंबा छलांग मारता है, कहां पे? लेक वेंटवर्थ पे, और आर पार कर देता है दोस्तों तैर के। कितना माइल्स तक दोस्तों? दो माइल्स तक। कहां पे? लेक वेंटवर्थ पे। ठीक है, क्या पी के? माउंटेन ड्यू पी के, डर के आगे जीत है। तो आपका डर कब खत्म होगा दोस्तों? अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा और फाइनल एग्जाम में अच्छे से एकदम कॉपी में लिख कर आइएगा तो आपका भी डर खत्म हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप लोग देख सकते हो दोस्तों, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है।
कि what distance, distance means होता है दोस्तों दूरी, याद रखिएगा डिस्टेंस मींस क्या होता है, दूरी। तो what distance Douglas covered while swimming across the Lake Wentworth, याद रखिएगा लेक वेंटवर्थ जो झील है दोस्तों उसमें तैरते हुए डगलस ने कितनी दूरी तय की। यहां पे डिस्टेंस पूछ दिया तो कितनी दूरी दोस्तों, अभी जस्ट मैंने बताया था आप लोगों को दो मील्स, याद रखिए दोस्तों two miles is the correct answer. दो मील तक उन्होंने तैरा था, कहां पे, लेक वेंटवर्थ पे, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। क्वेश्चन नंबर 17 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि where is the Lake Wentworth, ठीक है अभी तो मैंने बताया झील का नाम था लेक वेंटवर्थ, यहीं पे उनका डर खत्म हुआ था, ट्रिक्स आइलैंड से यहां छलांग मारा था, दो मील्स तक वो तैरा था। लेकिन यहां पे क्वेश्चन क्या आ गया कि ये जो लेक वेंटवर्थ है वो कहां है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है, in New Hampshire is the correct answer. ये जो हैम्पशायर है दोस्तों ये कहां है, यूनाइटेड स्टेट्स, याद रखिए यानी अमेरिका में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। क्वेश्चन नंबर 18 में क्या पूछा गया दोस्तों, what is bumping, क्या पूछा गया है, what is bumping, bumping क्या है ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A, a river. याद रखिए दोस्तों बम्पिंग क्या है दोस्तों, एक रिवर का नाम है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन नंबर 19 देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है कि वेयर is Yakima located, ठीक है यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है कि वेयर is Yakima located, ठीक है यानी ये जो याकिमा है दोस्तों ये कहां स्थित है। तो मैंने बताया था दोस्तों याकिमा क्या है दोस्तों, एक रिवर का नाम है, बताया था ना दोस्तों। यहां पे स्विमिंग करना खतरे से कम नहीं है। तो यहां पे क्वेश्चन पूछा गया है कि याकिमा क्या है, नहीं यहां पे पूछा गया याकिमा कहां है, तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों option number A in Washington. तो वाशिंगटन भी कहां है दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन आज का अंतिम क्वेश्चन नंबर 20 देख सकते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 20 में क्या पूछा गया है, all we have to fear is fear itself, ठीक है एक स्टेटमेंट है दोस्तों, ये स्टेटमेंट किसने कही है ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि all we have to fear is fear itself, who said, ये जो लाइन है ये किसने कही है ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा दोस्तों, option A is the correct answer, Franklin D Roosevelt, जो उस टाइम यूएस के प्रेसिडेंट थे, अमेरिका के प्रेसिडेंट थे। ये था दोस्तों आज का top 20 important MCQ type questions. ये जो मेरा नाम देख सकते हो दोस्तों अनिमेश सर, आप इंस्टाग्राम आईडी में जाकर ये नाम सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा इसी प्रोफाइल पिक्चर के साथ, ठीक है। वहां पर हमको फॉलो कर लीजिएगा, जो भी डाउट्स है, जो भी क्वेश्चंस है, आप वहां हमसे बेझिझक क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर देता हूं, ठीक है। चलिए कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी है जो आपको होमवर्क में देता हूं, वो उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, जिनका भी आंसर सही होगा मैं लाइक जरूर करूंगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देख सकते हैं, पहला क्या पूछा गया है कि विच मिस एडवेंचर, क्या पूछा गया है, which misadventure develop fear for water in the mind of Douglas, ठीक है, यानी किस मिस एडवेंचर ने विलियम डगलस के मन में पानी के लिए भय उत्पन्न कर दिया था। ऑप्शन नंबर ए आप लोग देख सकते हैं, he fell in a well, वह कुआं पर गिर गया था इसलिए उसको पानी के प्रति डर हो गया था।
या फिर वो जो वाई एम सी ए पूल वाला जो इंसिडेंट हुआ था ना, वाई एम सी ए पूल पे एक हट्टा कट्टा 18 साल का बच्चा जो है आकर वो क्या किया था दोस्तों, उसको फेंक दिया था, ठीक है। या फिर इंस्ट्रक्टर का जो ट्रेनिंग है, तो किससे उसका मन में परमानेंट फियर ऑफ वाटर हो गया था, डर आ गया था पानी के प्रति, कौन सी घटना, इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Y M C A stands for, यानी वाई एम सी ए का फुल फॉर्म क्या है, आपको इसका भी आंसर आप लोग को करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना है कि वाई एम सी ए का फुल फॉर्म कौन सा है। ऑप्शन ए है या फिर बी है या फिर सी है या फिर डी है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन जो आप लोग को होमवर्क के रूप में दिया जा रहा है वो क्वेश्चन नंबर 3 है। क्या पूछा गया, how many times did Douglas try to come to the surface of the pool. ठीक है, ये जो क्वेश्चन है कि डगलस ने कितनी बार पूल की सतह पर आने की कोशिश की, जब वो डूब रहा था दोस्तों तो वो कितनी बार ट्राई किया बाहर आने को, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो वंस यानी एक बार, ट्वाइस यानी दो बार, थ्रीस यानी तीन बार और फाइव टाइम्स यानी पांच बार। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देना है। जो भी बच्चे दीजिएगा मैं जरूर लाइक करूंगा, ठीक है, रिप्लाई जरूर दूंगा। ये था दोस्तों आज का टॉप 20 इंपॉर्टेंट MCQ टाइप क्वेश्चंस। कैसा लगा वीडियो जरूर कमेंट में बताइएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सारे दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ठीक है। शेयर और लाइक में किसी भी प्रकार का कंजूसी मत कीजिए। अगर 500 प्लस लाइक देखने को मिला तो चैप्टर 4 भी बहुत जल्द अपलोड किया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।